वेस्ट इंडीस की टीम इस वक्त शिलंका के दौरे पर है जहां गौल में तीन मैचों की टेस्ट सिरीज का पहला टेस्ट मैच खेला जा रहा है वेस्ट इंडिस की तरफ से अपना पहला टेस्ट मैच खेल रहे जेरेमी सोलो जोन के साथ इसी मैच के दौरान मैदान में दर्दनाक हाथसा हो गया 26 साल के जेरेमी सोलो जोन के हेलमिट में फिल्डिंग के दौरान शिलनका के कप्तान दीमुत करुना रतने का जबरदस्ट शौट लगा इसके बाद हेलमिट उतारते ही वो जमीन पर गिर पड़े उनकी हालत इतनी खराब हो गई कि उन्हें स्ट्रेचर से मैदान के बाहर ले जाना पड़ा जेरेमी सोलो जोन को बिना किसी देरी के एम्बुलेंस के जरिये अस्पताल पहुँचाया गया ये घटना शिलनका की पारी के 24 में ओवर में घटी करोना रतने का शौट इतना जोरदार था कि गेंद के हेलमिट पर लगने के बाद हेलमिट का पिछला हिस्सा तक निकल गया बाद में वेस्ट इंडी स्कुर्केट बोर्ड ने उनके हेल्थ की जानकारी देते हुए ट्वीट किया कि उनको हॉस्पिटल में स्कैन किया जाएगा और हमें उमीद है कि वो तेजी से रिकवर करेंगे